मेरे भैया नहीं रहे तो हम चाहते हैं कि जैसे उसको मारा गया है इन लोग को भी फांसी दिया जाए। जो जो लोग हम लोग का बात नहीं सुने हैं उन लोग का भी फांसी दिया जाए। जो थाना है, पुलिस है, दरोगा है, कोई भी हो, एसपी हो, सभी लोग को फांसी दिया जाए और हम लोग को कुछ नहीं चाहिए।
सिकंदरपुर के दरोगा जी को ये चाहिए था कि जैसे ही गुमशुदगी आपने दर्ज की तो त्वरित कार्रवाई करते हुए उसको ढूंढने का प्रयास करना चाहिए था, आरोपी के मोबाइल को सर्विलांस पर लगाना चाहिए था, उसको ट्रैस करके और किसी भी तरीके से यदि थाने पर लाते तो कहीं ना कहीं ये दुर्घटना नहीं होती। इकलौता बच्चा था आपका।
एक लगता मेरा एक ही लड़का था सर जी। सवर्ण का अगर मर्डर हो जाता है तो दलित हो या पिछड़ा हो उसके ऊपर बुलडोजर चलता है। उस तरह अगर मान लीजिए दलित का भी मर्डर हो गया है तो सवर्ण के घर पर भी बुलडोजर चलना चाहिए।
कोई कुड़की लीलाम बुलडोजर चलना चाहिए तो चाहिए, हमको जान चाहिए, हमारा जान चाहिए, जान के बदले दा जान चाहिए। हम।
दोस्तों, इस तरीके की घटनाएं तो आपके सामने रोज़ अखबारों में भी आती हैं और न्यूज़ चैनल्स पर भी आती हैं कि किसी व्यक्ति के घर कोई घटना या दुर्घटना घट जाती है और यदि उसको थाने से ज़रूरत पड़ती है तो भटकाओ भटकाओ और सिर्फ भटकाव वाली स्थिति आती है। दोस्तों, आज हूँ मैं बलिया के सिकंदरपुर में और सिकंदरपुर के एक छोटे से गांव में हूँ। दोस्तों, इस गांव में इस तरीके की घटना हुई है कि सुनकर कलेजा आपका कांप जाएगा। ये जो सामने फ्रेम में शख्स दिखाई दे रहे हैं, इनका अट्ठाईस वर्ष का नौजवान बेटा अब इस दुनिया में नहीं रहा। क्या पूरी घटना थी, हम इन्हीं से बात करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर पुलिस ने इनको इतना क्यों भटकाया। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम है राम रतन।
तो राम रतन जी, हमें पता लगा कि आपके बच्चे का एक महीने चार दिन के बाद नर कंकाल मिला है, क्या मामला है?
सर, ब्रजेश राय ही हमारे गांव का है। मेरा लड़का नवीन कुमार को हमारे सामने से चार बजे के करीब बैठा कर हमारे दरवाजे से ले गया किसी काम कह, कह के वास्ते, कि सिकंदरपुर हम जा रहे हैं किसी काम के वास्ते। ले जाकर उसके बाद उस दिन ले गया। उसके बाद से दस बजे रात के बाद उसका साढ़े दस बजे मोबाइल बंद कर दिया। उसका भी बंद हो गया, मेरे लड़का का भी बंद हो गया। उसके बाद से हमने फिर सुबह ऐसा किया कि भाई आखिर में दोनों का मोबाइल क्यों बंद हो गया। फिर दूसरे दिन हम देखा कि हो सके मोबाइल चार्ज नहीं होगी तो दूसरे दिन बात करेगा, दूसरे दिन नहीं बात हुआ, तीसरे दिन बात नहीं हुआ तो हम तीसरे दिन जाकर थाना अध्यक्ष को जाकर अप्लीकेशन दिया।
मतलब आपका बच्चा गायब हुआ था तीस जून की शाम को और आपने एप्लीकेशन दी थी तीन जुलाई को।
तीन जुलाई को, तीन जुलाई को हमने अप्लीकेशन दिया कि थाना अध्यक्ष को कि सर जी, थाना अध्यक्ष बोले कि ठीक है हम दे दो अप्लीकेशन, हम बोल रहे हैं वो जो ये नायब नायब आपका हल्का का है जो चंद्र प्रकाश कश्यप, वो देखेंगे, इसको जांच करेंगे जी।
तो थानाध्यक्ष जी क्या बोले?
तो उसके बाद हमने उनको अप्लीकेशन दे दिया। देने के बाद वो बोले कि ठीक है, हम तो हम बोले भाई जब दोनों का मोबाइल बंद है तो क्या करेंगे, लेकिन नामजद तो उसी को करेंगे जो हमारे बच्चे को बैठा के लेके गया है। तो उन्होंने कहा कि जब दोनों का मोबाइल बंद है तो हम किसके ऊपर एफ आई आर करें, तो हम दोनों को गुमशुदगी दर्ज कर रहे हैं। तो वो भी करने में दो चार दिन हमको टाल दिए सब, तीन को दिए, करते करते जाकर नौ को फिर एप्लीकेशन लिखवाए और लिखवा करके नौ को गुमशुदगी दर्ज हुआ, नौ सात को।
उसके बाद नौ सात के बाद गुमशुदगी दर्ज होने के बाद हम फिर चक्कर लगाते,
दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने से पहले हम आपको एक महत्वपूर्ण सूचना देना चाहेंगे कि यदि आपके बच्चे ने या बच्ची ने ट्वेल्थ पास कर लिया है तो और यदि आप उसको मेडिकल क्षेत्र में पढ़ाई के लिए आगे भेजना चाहते हैं तो आप सीधे चले जाइए Shri Nath Baba paramedical and nursing college में, जो कि नगरा के उरैनी में स्थित है, और वहाँ जा कर के आप एडमिशन कराएं। निश्चित रूप से आपका, आपके बच्चे का भविष्य उज्जवल होगा और दो से तीन साल के अंदर उसको नौकरी मिल जाएगी, ये बात पक्की है। इस अवसर को अपने हाथ से न जाने दें। बहुत बहुत धन्यवाद।
फिर चक्कर लगाते, ग्यारह बारह तारीख को फिर उसका मोबाइल दूसरे सिम से खुला, जो बच्चा, जो हमारे बच्चा को ले गया था ब्रजेश राय, जब लेकर गया था तो हम, हमने जाकर थाने पर कहा कि सर उसका फिर सिम चल रहा है, उससे आप बात कीजिए, क्यों चला रहा है, क्यों हमारे बच्चा को गुम किया है, आज तक पता नहीं चला, हमसे बात नहीं कर रहा है।
जी।
तो फिर उसके बाद कहने के बाद कहे कि अच्छा ठीक ठीक है, उसका नंबर दो, हम सर्विस लाइन पर चढ़ाएंगे, सी डी आर उसका मंगवाएंगे। तो हमने कहा कि ठीक है ले लीजिए। तो फिर एक ठो और दो चार दिन के बाद एक और सिम का नंबर मिला, नया सिम का, फिर वो मध्य प्रदेश का सिम था। तो फिर उसको लेकर के उसको भी कहे कि इसको भी चढ़वाइए। उसके बाद वो बात करने लगा हमसे भी, अपने मम्मी के पास ग्यारह बारह दिन के बाद बात किया तो उसका मम्मी ने कहा कि तुम कहाँ उनके लड़के को ले गया है, जल्दी उनके उनसे बात करो, हमारे घर डेली आते हैं।
दोस्तों, हम बिटिया से बात करते हैं। इस बिटिया का इकलौता भाई था, क्या नाम है बेटा आपका?
मेरा ममता कुमारी नाम है।
तो क्या कहेंगे, अब तो भैया नहीं रहे?
मेरे भैया नहीं रहे तो हम चाहते हैं कि जैसे उसको मारा गया इन लोग को भी फांसी दिया जाए। जो जो लोग हम लोग का बात नहीं सुने हैं उन लोग का भी फांसी दिया जाए। जो थाना है, पुलिस है, दरोगा है, कोई भी हो, एसपी हो, सभी लोग को फांसी दिया जाए। और हम लोग को कुछ नहीं चाहिए, बस फांसी ही चाहिए सभी लोग को। वहाँ से हटाया जाए या तो उन लोग को फांसी दी जाए, बस यही हम लोग चाहते हैं।
सीएम साहेब हमको सुनवाई होना चाहिए। सीएम साहेब हमारा भाई के सहारा मिलना चाहिए। हाँ, खूनी को सजाए मिलना चाहिए, बस हमको यह चाहिए। हाँ।
इस पूरे महीने के दौरान, एक महीने के दौरान आप थाने में कितनी बार?
थाने में सर हम डेली जाते थे, शायद किसी दिन एक दिन सिर्फ नहीं गए थे, न तो डेली हम जाते थे, कोई ऐसा दिन नहीं था। एसपी कार्यालय तक हमने तीन तीन बार चार चार बार गया है, वहाँ जाकर अप्लीकेशन दिया है। पहला अप्लीकेशन बारह को दिया है, दूसरा अप्लीकेशन सत्रह को दिया है, तीसरा अप्लीकेशन आपको उन्नीस को दिया है, फिर चौथा अप्लीकेशन इकतीस जुलाई को दिया है।
चार दिन हम लोग।
कप्तान से भी मुलाकात, जब भी हम जाते हैं कप्तान से मुलाकात अभी उठ के चले गए हैं। उसके बाद से फिर लास्ट में झांझी से मुलाकात हुआ था, वहाँ जो असिस्टेंट कमांडेंट हैं उन, उनको भी दिए थे। फिर दुर्गा तिवारी जी हैं जो असिस्टेंट कमांडेंट उत्तरी में गए थे।
दोस्तों, हमने आपसे शुरू में ही कहा कि यदि आप पुलिस के चंगुल में किसी भी तरीके से फंसते हैं तो भटकाव भटकाव और सिर्फ भटकाव होता है।
आज की तारीख में ये जो शख्स हैं, ये एक ऐसे पीड़ित पिता हैं जिनके आगे पीछे का बुढ़ापे का सहारा अब नहीं रहा। इकलौता बच्चा था आपका,
एक लड़का था, मेरा एक ही लड़का था सर जी, नवीन कुमार एक ही लड़का था।
और ये आप करते क्या?
सर हम तो यही खेती की तरफ पहले तो सहारा में काम हम करते थे एल आई सी का, लेकिन वो भी छोड़ दिए हैं। अढ़ाई महीना से कोरोना आया, उसके बाद से अढ़ाई वर्ष।
देखिए दोस्तों, बलिया से निकल कर के आ रही शर्म शर्मनाक घटना पर हम क्या कहें, हमको खुद समझ में नहीं आ रहा है। सिकंदरपुर के दरोगा जी को ये चाहिए था कि जैसे ही गुमशुदगी आपने दर्ज की तो त्वरित कार्रवाई करते हुए उसको ढूंढने का प्रयास करना चाहिए था, आरोपी के मोबाइल को सर्विलांस पर लगाना चाहिए था, उसको ट्रेस करके और किसी भी तरीके से यदि थाने पर लाते तो कहीं ना कहीं ये दुर्घटना नहीं होती। बहुत ज़्यादा जिम्मेदार है बलिया की पुलिस इसके लिए, ये आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। कप्तान साहब के यहाँ भी कोई सुनवाई नहीं होती है, सीओ साहब के यहाँ भी कोई सुनवाई नहीं होती है, और थाने पर जा करके और दिन भर टाइम पास करके लोग आ जाते हैं। हम इनकी माता जी से बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
राजकुमारी।
तो ये राजकुमारी जी, आपका ये जो इकलौता लड़का था, तो ये कोई नशा वशा भी करता था?
नहीं सर, बरियाई से ज़बरदस्ती ले जाकर के पिलाया था। वो हम मानते हैं कि ले जाकर ज़बरदस्ती कर कर लड़का के हमरा पिया के आ कुछ भी करा था वही भी।
अच्छा, हमको समाचार से मालूम हुआ कि थाने का थाने में बहुत सारे लोग घेराव भी किए थे जब बच्चे का नरकंकाल मिला, तो उसमें कौन कौन लोग?
सर उसमें हम लोग पूरा हमारे परिवार के लोग थे, पूरे गांव के लोग थे, पूरा टूट कर हमारे सैकड़ों, हमारा बुझाते कि हज़ारों हज़ारों के लोग में लोग पहुँचे थे, थाने का घेराव किए थे। इसमें भीम आर्मी के लोग भी थे, आए थे सुनने के बाद जब मालूम हुआ था हमारे ही।
बहुजन समाज पार्टी के भी कुछ लोग आए थे।
हाँ, बहुजन समाज पार्टी के नेता भी, हमारे जिला अध्यक्ष ओम प्रकाश भारती भी आए थे, वहाँ बैठकर कप्तान से भी बात किए थे, असिस्टेंट जो कमांडेंट है झा जी, उनसे भी बात किए थे। वो कहे कि हमारी मांग है कि अगर मान लीजिए कोई अगर दलित का, मान लीजिए कोई सवर्ण का अगर मर्डर हो जाता है तो दलित हो या पिछड़ा हो, उसके ऊपर बुलडोजर चलता है। उस तरह अगर मान लीजिए दलित का भी मर्डर हो गया है तो सवर्ण के घर पर भी बुलडोजर चलना चाहिए, यही मांग कर रहे थे।
हम लोग की यही मांग है उसको सब कोई कुड़की लीलाम बुलडोजर चलना चाहिए तो चाहिए, हमको जान चाहिए, हमारा जान चाहिए, जान के बदले दा जान चाहिए, हमार जान चल गई औलाद हमको फांसी चाहिए, हमारी आमने सामने फांसी, हम भी मारेंगे उसको, हमके यही चाहिए।
जान के बदले जान चाहिए, बोलो उसको फांसी चाहिए।
योगी जी, हाल ही की हुई घटनाओं में जिस तरीके से लखनऊ में एक बच्ची के साथ छेड़खानी हुई तो आपने एसीपी डीसीपी सबको हटाते हुए सारे के सारे स्टाफ को सस्पेंड कर दिया, उन लड़कों के खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई की। अयोध्या में जो कांड हुआ उसमें बुलडोजर चलवा दिया आपने। इस घर पर कब बुलडोजर चलेगा जो आरोपी है, ऐसा पूछना है इन माता जी का, जिनका कि अट्ठाईस साल का नौजवान अब इस दुनिया में नहीं रहा। कैसा लगा हमारा छोटा सा प्रयास, हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। दोस्तों, मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel UniqueNews1, और यदि आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं UniqueNews1. बहुत बहुत धन्यवाद।